तो दोस्तों अगर आप भी किसी वेबसाइट को अगर PDF में करना चाहते हैं क्योंकि देखिए इससे फाइदा क्या होगा कि हमें बार बार जो हो हमारा इंटरनेट जो डेटा है वो कम खतम होगा अगर क्योंकि हम किसी वेबसाइट को पहले से अगर PDF फॉर्म में सेव करके रख लेते हैं तो हम डारेक्ली उस लिंक पर जा सकते हैं उसको उपन कर सकते हैं जैसे कि सब्स यहां पर मैं आपको एक एक्जांपल बताने वाला हूँ तो इसको में ओपन कर लेता हूँ तो यहां पर सबसे नंबर वन पे क्या मांग रहा है एंटर वैड्रेस या पेस्ट फ्रॉम क्लिप बोर्ड तो यहां पर वैड्रेस हमें डालना होगा जिस वेबसाइट को पीडिएफ फॉर्म में फॉर्में करना चाहते हैं यहां पर मैं यूट्यूब चैनल पेस्ट को ही को आडवेड्य पेसफ करलेता ऌओ तो सबसे पहले हम् गूफल के चला जाता हूँ यहाँ पर मैं यहां अपन कर लेता हूँ और यहाँ पर मैंने अपना account जो YouTube का already login किया हुआ है तो यहाँ पर three dots पे click करके इसे में desktop site में convert कर लेता हूँ So friend, यहाँ पर हमने अभी अभी अपने YouTube को जो Google Chrome के अंदर desktop mode में open कर लिया है और यहाँ पर मैं वापस से अब जो हमारी profile picture दिखती है सबसे ओपर top right corner पर उस पर click करेंगे और यहाँ पर your channel पर click करेंगे हम तो यह से मैं अपने channel पर आ जाऊंगा और देखे हैं यह मेरे channel open हो गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं home और सारे videos सारतो videos पर आ जाएंगे हम देखे हैं यहाँ देख सकते हैं यह मेरे जो अप्लोड की वे सारे वीडियो यहां पर देख सकते हैं तो अब हमें करना क्या होगा कि इसका जो यूरेल है यहां उपपर जो आपको दिख रहा है यूट्यूब दॉट कॉम तो यूरेल यहां पर हम क्लिक करेंगे और यहां पर अल्रेडी आपको कॉपी शेयर और एडिट करने का ओप्शन देता है तो यहां पर हम कॉपी वेड़न पर क्लिक कर देंगे और अब हम जाएंगे हमारे वेब टू-PDF Converter application पर और यहां पर हम यहां पर Paste from Clipboard पर क्लिक कर देंगे तो यहां पर हमारा जो URL वो को copy हो चुका है पेस्ट हो चुका है और यहां पर आगे आपको arrow दिख रहा है इस पर हम फिर क्लिक करेंगे तो यहां पर पर क्लिक करते से ही आपका यहां पर भी आपको पूरा चैनल यहां कोई भी वेबसाइट आप करेंगे वो ओपन हो जाएगी तो देखिए अल्रेडी यहां पर यह वीडियोस वाले तो मैं फटा-फट स्क्रोल कर देता हूं और फिर आपसे मिलता हूं तो प्रेंड्स आप देख सकते हैं यहां पर हमारे पूरा सारे वीडियोस में स्क्रोल कर लिए हैं तो सारे स्क्रोलिंग करने के बाद यहां सबसे नीचे जो टॉप राइट बॉटम राइट कॉर्णर म अखिय। देख सकते हैं डाउलोड का बटन दीया हूँ है तो इस फें हमें क्लिक करना होगा बस लगने दो पिक्षमें बीच में आया था था तो उसको आप उपर से क्रोस कर सकते हैं और आह देख सकते हैं ईसका अगर आप सेंपल देखनाय सारी तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक में देदूंगा वहां से आप इसका सेंपल जो यह मैं बना रहा हूं कि इसको आप देख सकते हैं कि अब यहां पर आपको सेलेक्ट फोल्डर पर क्लिक करना होगा तो देखें यहां पर हमारी जो फाइल वो सेव होच चुकी है अब सबसे उपर अगर आप देखना चाहते हैं उस फाइल को ओपन करके तो उपर जो फोल्डर का आइकोन दिखा है उस पर क्लिक करें यहां पर देख सकते हैं एक फाइल मैंने यह पहले बनाई थी और एक जो आए आज बनाई यह जुलाइ 11 और एक जुलाइ 6 को बनाई थी तो पूरानी वाली तो मैं डिलेक्ट कर देता हूं अब यह अपडेटेट यहां आप देख सकते हैं तो यह आज हमने वेब टू पीडिएफ से द्वारा कनवर्ट की है और इसको ओपन करके बता रहता हूं यह देख से फूरा है जो यह वो पीडिएफ बन गया यह और इसमें आप किसी भी जो वीडियो पर जो इमेज दिख रहा है थामनेल पर क्लिक करेंगे तो आप डारेक्ट जो यह वो उ किसी वेब्साइट को या या यूटिव चैनल को आप जो वो कर सकते हैं उसको अपने मोबाल में रख सकते हैं और बात के लिए आप काम में ले सकते हैं सब्सक्राइब और वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद